हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। सो, आज हम बात करेंगे शाही गरम मसाला के बारे में कि हम शाही गरम मसाला बहुत आसान तरीके से हम इसको घर पर कैसे बना सकते हैं। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट जाइए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं। तो ये मैंने लिया है जीरा 50 ग्राम और उसी के साथ में है खसखस 50 ग्राम, उसके बाद है छोटे इलायची 25 ग्राम और ये है लौंग, 10 से 15 आप लौंग ले सकते हैं। फिर है धनिया, एक छोटा चम्मच आप धनिया ले लीजिए। फिर है काली मिर्च 50 ग्राम, फिर है सौंफ एक चम्मच और उसके बाद है ये जायफल, एक जायफल। ओके, सो इस प्लेट का सब कुछ कंप्लीट हो गया है। सो अब इसी के साथ आ जाइए नेक्स्ट प्लेट पे। ये है दो टुकड़े दालचीनी के लिए हैं मैंने और इसी के साथ में है एक रतन जोत और ये है कश्मीरी लाल मिर्च। तो अब है ये 3 से 4 तेज़ पत्ते और ये है 2 फूल जावित्री के और ये है सोट का एक टुकड़ा आप ले लीजिए और इसी के साथ में है पिपली के 2 टुकड़े आप ले सकते हैं और ये है चक्री फूल। तो चक्री फूल के साथ है मोटी इलायची, 2 से 3 आप ले सकते हैं और ये है दगड़ फूल। ओके, तो सारे मसाले मैंने आपको बता दिए हैं कि मैंने क्या-क्या लिया है और अगर आपके पास इसमें से कोई भी एक आधा नहीं है तो कोई भी परेशानी, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, आप उसके बगैर भी बना सकते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं कि हम गरम मसाला कैसे बनाएंगे। सबसे पहले हम पैन रखेंगे और पैन को गर्म होने देंगे। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखेंगे कि इसमें एक बूंद भी पानी ना हो और पैन गर्म होते ही हम धीरे-धीरे सारे मसाले इसमें डाल देंगे। और सारे मसाले डालने के बाद सिर्फ इसे 2 मिनट ही भूनना है, उससे ज़्यादा नहीं भूनना, अदरवाइज़ उसका फिर टेस्ट जो है वो चेंज हो जाएगा। तो इस बात का हमें पूरा ध्यान रखना है। सो, 2 मिनट पूरे हो चुके हैं और अब मैंने गैस बंद कर दी है। तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि जो मसाले हैं ये कुरकुरे हो गए हैं। और जब 2 मिनट तक आप इसको भूनेंगे मसालों को तो ध्यान रखना है इसको कंटिन्यू चलाते रहना है, कहीं ऐसा ना हो कि आप इसको छोड़ के अपना सैर करने कहीं निकल जाएं। सो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, उसको आराम से धीरे धीमे आंच पे उसको धीरे धीरे भूनते रहना है। ओके, तो मैंने अब मिक्सी का ये जार ले लिया है और मैं अब सारे मसाले जो मैंने भुने थे अब मैं सारे मसाले इसमें डालूंगी। और एक बात का आपको ध्यान रखना है, सोंठ और जायफल को थोड़ा सा क्रश कर करके डालना है, अदरवाइज़ वो अच्छे से मसाले की फॉर्म में नहीं आता है। तो चलिए फिर इसे ग्राइंड कर देते हैं फटाफट से।
ओके, सो जैसा कि आप सब देख सकते हैं फाइनली ये अच्छे से मसाले की फॉर्म में आ चुका है, अच्छे से ग्राइंड हो चुका है, अच्छे से पिस चुका है। तो आप मिक्सी में इसको डालने के बाद बीच में एक से दो बार इसको खोल के भी देख सकते हैं कि वो कितना पिसा है। अगर वो कम रह गया है तो दोबारा से एक बार और मिक्सी चलाकर उसे और पीस सकते हैं। ओके, सो मैंने garam masala, shahi garam masala बना दिया है, तैयार कर दिया है। अगर आपको और भी पतला चाहिए ये मसाला तो आप इसको और ग्राइंड कर सकते हैं और ज़्यादा पीस सकते हैं और ज़्यादा बारीक कर सकते हैं। इस बात का पूरा ध्यान रखें कि जब मसाले भूनने के बाद पूरे अच्छी तरीके से ठंडे हो जाएं तभी उनको आप, अ, मिक्सी में ग्राइंड करेंगे, तभी उनके उसके बाद ही आप उसको पीसेंगे अच्छे से। कोशिश करें आप मसाले इसी तरीके से घर पे बनाएं, क्योंकि बाहर किस क्वालिटी का मिल रहा है, कैसा मिल रहा है, कितने केमिकल्स मिले हुए हैं, ये हम लोगों को नहीं पता होता है, क्या-क्या कलर्स मिले हुए हैं, तो वो सारा तभी आजकल बहुत लोगों को पेट में दिक्कत रहती है। तो मैं बस इतना ही कहना चाहूँगी, घर में इसी तरीके से बनाएं, बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। इस मसाले को डालने से खाने का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और इस वक्त भी इसमें से बहुत ज़्यादा खुशबू आ रही है। सो, आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको आज का लेसन बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। सो नेक्स्ट लेसन में मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Okay, bye bye.